अपनी छमता में विश्वास करें एक जंगल में एक पेड़ की साख पर एक छोटा सा पक्षी बैठा था वह एक डाल से दूसरी डाल पर खूंता फिर तीसरी डाल पर वह निर्भीखों के प्रक्ति का आनंद ले रहा था अचानक से जंगल में तूफान आ गया और हवाई बहुत जोर से चलने लगी ऐसा लगने लगा कि सारे पेड़ चूट कर गिर जाएंगे पर उसे छोटे से पक्षी को कोई डर ना था उसे विश्वास्त था कि तूफान से अपने आपको बचा लेगा अगर एक साथ डाल तूट गई तो फिर भी वे दूसरी डाल पर जाकर बैठ जाएगा जंगल में ना पे तो पेड़ों की कमी ती और नहीं साखों की बो जानता है अपनी सक्थी को उसके पास उड़ने को पंक है और यहीं पंक उसकी सक्ती है और यहीं उसका विश्वास है तो दोस्तों हमें इस कहानी से सीख मिलती है मुसीवत आये तो इस नन्ने पक्षी की तरह निर्भीक होकर सामना करो मत बोलना की विपरीत परिस्थितियों में ही हमारा सर्विसेष्ट बाहर निकलता है याद रखना की पतंग हवा के विपरीत उड़ती है मत भूलना की जब कोई रास्ता नहीं होता तभी बहुत से रास्ते होते हैं बसरतिया है की हमें खुद पर विश्वास और अपनी छमता पर भरोसा हो